आज बहुत दिनों बाद बड्डे से फ़ोन पर बात हुई। तो मैंने उनको प्रसन्न करने के उद्देश्य से अकारण ही उनके ज्ञान, विज्ञान, भाव, भाषा, व्यवहार की प्रशंसा कर दी। थोड़ी देर सुनने के बाद बड्डे वर्जना के स्वर में मुझे टोकते हुए बोले, कुंवर, चापलूसी नहीं। मैंने कहा, बड्डे या चापलूसी नहीं है, आपके व्यक्तित्व की विशेषताएँ हैं, जिनका मैं बखान कर रहा हूँ। बड्डे बोले, ऐसा है कुंवर, किसी को सिर्फ़ गिल्ल करने के लिए बेमतलब का बखान चापलूसी कहावत है। आदमी को जब किसी दूसरे आदमी से बिना पैसा दे अपनी मर्ज़ी का कोई काम करवाना होता है ना तो वो हनक के सामने वाले की प्रशंसा में जबरन अपनी जीप तलुआ से मारन लगता है। इससे वो आदमी गिल होकर उसके सबरे काम फ्री में कर देता है। जीव की इसी जादूगरी को चापलूसी कहा जाता है कुंवर। जब चापलूसी अंग्रेजन के जमाने से शुरू भई है। मैंने असहमति दर्शाते हुए कहा कि बड्डे, चापलूसी अंग्रेज़ों के जमाने से कैसी बातें कर रहे हो आप? बड्डे, आप जबरन अंग्रेज़ों की मूड पे छतर ना है फोड़ रहे हो। अरे जा क्रिया तो अंग्रेज़ों के आवे के पहले से चालू होती भाई। बड्डे बोले, सही कह रहे हो, लेकिन अंग्रेज़ों के आने से पहले ये क्रिया नहीं, कला की श्रेणी में आती थी, कला कहलाती थी, तब इसको चापलूसी नहीं, chatukarita कहा जाता था। मैंने हँसते हुए कहा, लेकिन बात तो ये कही है बड्डे। बड्डे बोले, बिल्कुल नहीं है, दो ही एकदम अलग अलग हैं, जिस भी शब्द में कार जुड़ जाता है, फिर वो कला की श्रेणी में आ जाता है, कार यानी बनाने वाला, जैसे कुंभकार, स्वर्णकार, कलाकार, पत्रकार, वैसे ही चाटुकार। मतलब जो आदमी गधा को घोड़ा, चूहा को शेर, चिटिया को हाथी बनाने की कला में चंट होए, उसको चाटुकार कहा जाता है। chatukarita तो अपने राजे महाराजों का शौक था कुमार। उनको इस कला से बहुत मोहब्बत थी। इस कला को बढ़ाने के लिए राजे महाराजों ने अपने दरबार में किस्म किस्म के कलाकार पाल पोस कर रखे थे। जे लोग उनकी कमज़ोरी को ताकत बना के पेश करते थे। बिना कछु करे धने, सब कछु बे कर रहे हैं, ऐसी बातें सुनने में राजा साहब को बहुत मज़ा आता था। उनके हृदय में एकदम फुरफुरी सी उड़ जाती। राजा साहब ने भला ही एक चिरैया ने मारी होए, मानो जे लोग, माने चाटुकार, चौतरफा ऐसी बमचक मचाते थे कि राजा साहब को खुद ही लगने लगता था कि असल में बे ही हैं जो पूरी धरती को अपनी मूड़ पर धरे हैं और जस दे रहे हैं शेषनाग भगवान को। <laughs> भले ही राजा साहब ने युद्ध के मैदान में कबहू गलती से भी न ढूंका होए, मगर भाई साहब चाटुकार अपनी कला से उनके युद्ध का ऐसा वर्णन करते थे कि तख्ता पे बैठे ही बैठे राजा साहब को हाले मर जाती। अब गर्जन लगाते कि हम पहली वाणी में बोलत नहीं, दूजी में नहीं करते रार, और तीजी वाणी में छोड़त नहीं, मुँह में ठूस दे तलवार। कुल मिला के जे लोग राजा साहब के रफूगर होते, इनका काम होता था कि राजा साहब के मुँह से निकली भाई कोई भी ऊट पटांग बात को ये येन केन प्रकार सही सिद्ध कर दे। मान लो राजा साहब ने निशाना साध के अंधाधुंध तीर चलाए और उनका एक भी तीर निशाने पर नहीं गला, तो चाटुकारों का काम होता था कि जहाँ जहाँ राजा साहब के मारे भाई तीर लगे हैं वे भां भां गोला बना दें और प्रजा में जब बात साबित कर दें कि राजा साहब ने हर तीर गोला के ठीक बीचों बीच सटीक निशाने पे मारा है और उनके जैसा तीरंदाज इस धरती पर दूसरा नहीं है। इससे राजा साहब गिल हो जाते और इन चाटुकारों को पद, पैसा, प्रतिष्ठा से मालामाल कर देते। याद रखो, अच्छा चाटुकार सिर्फ़ गोलची नहीं, डोलची भी होता है। राजा साहब की फुटबॉल अगर गोल में नहीं गई तो इनका काम होता था कि जहाँ फुटबॉल जा रही है, वहाँ पे जो गोल पोस्ट रख दे। chatukarita बहुत ऊँची कला है। इसको चापलूसी बना के अंग्रेज़ों ने इसका सत्यानाश कर दिया है कुंवर। कुंवर, आजकल आगे बढ़ने के लिए पीछे लौटना पड़ता है, इसलिए चापलूसी के चक्कर में तुम न पड़ो, क्योंकि वो फट से पकड़ में आ जाती है और आदमी बेइज्जती करता है, वो अलग से है। अगर तुम तरक्की करना चाहते हो तो chatukarita सीखो। ये विशुद्ध देसी और प्राचीन कला है। इससे काम भी बनेगा और इज़्ज़त भी मिलेगी। इसको होशियारी से करने वाला व्यक्ति चंट, चतुर, कुशल कारीगर के नाम से समाज में प्रसिद्धि पाता है। अच्छा सुनो, ये ऑनलाइन क्लास हती तुम आई तो हमारे खाता में दो हज़ार रुपया डलवा देना। काहे से फ्री का ज्ञान फलता नहीं है। <laughs> मैंने हँसते हुए कहा कि ठीक है बड्डे, आप अपना अकाउंट बताओ, हम अब वहीं पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं। बड्डे बोले, आओ, हम अब वहीं भेज रहे हैं तुम्हारे व्हाट्सएप पे। मैंने हँसते हुए कहा कि बड्डे, हम माफ़ी चाहते हैं। अब वहीं आपने बताई कि फ्री का ज्ञान फलता नहीं है तो हमने आपसे बात करते करते अपना व्हाट्सएप अकाउंट डिलीट कर दिया है, क्योंकि उस पर फ्री का ज्ञान ही दिया जाता है। ये सुनकर बड्डे ज़ोर से हंसे और ठहाका लगाते हुए उन्होंने जय सिया राम कहा और फ़ोन कट कर दिया।